अब हम पढ़ेंगे बहुत इंपर्टेंट टॉपिक लॉफ डिमांड लॉफ डिमांड क्या होता है देखिए लॉफ डिमांड होता है अब हमने बहुत सारे पढ़ेंगे लास्ट वीडियो में हमने बहुत सारे पढ़ेंगे ये जितने भी factors है second, third, fourth और फिफ और जो miscellaneous मैंने आपके साथ में डिसकस किते ये सारे factors तो क्या रहेंगे ये सारे factors रहेंगे क्या constant मतलब ये हमने assume कर लिया कि ये सारे factor two, three, four और five वाला factor क्या रहेंगे constant ये हमारी demand को परभावित नहीं करेंगे और जो price of commodity है उसके खुद के दाम उस commodity के जो हम खरीदना चाते है demand करना चाते है जिसको उसके खुद के दाम और उसकी खुद की demand के बीच में क्या relation होगा? inverse relation होगा understood? means जब price बढ़ेंगे तो उसकी demand कम होगी that is law of demand law of demand होता है other factors या other things remain constant and the price of the commodity on price of the commodity and the demand of that commodity has inverse relation understood? उन दोने के बीच में consolation होता है? inverse relation होता है देखिए जब किसी commodity की price एक रुपय था तो उसकी demand कितनी थी? 100 उसका price बढ़ेंगे 2 रुपय होगा तो उसकी demand घटके कितनी होगी? 60 फिर उसके price बढ़ेंगे 3 रुपय होगा तो उसकी demand घटके कितनी होगी? 60 फिर उसके price बढ़ेंगे 4 होगा तो उसकी demand घटकर 40 होगई 5 रुपय होगा बढ़ेंगे तो demand ओर भी कम होगी 20 आपको दिख रहा है जैसे जैसे price बढ़ रहा है वैसे वैसे उसके डिमांड कम हो रही है means there is a inverse relationship between own price of that commodity and the quantity demanded of that commodity understood अब इसी टेबलर फॉर्म को यह जो schedule दे रखे है जो को हम default schedule बोलते है यह होता है टेबलर फॉर्म जब इस टेबलर फॉर्म को schedule को हम graphically represent करते है तो यह कहलाती है demand curve मैंने आपको बताया था for example जब commodity का दाम एक रुपए था तो उसकी demand कितनी थी उसकी demand 100 थी understood जब उसका price एक रुपए से बढ़कर कितना हो गया दो रुपए भई वाई एक्स इस पे हम price दर शाते है जब एक रुपए से बढ़कर price कितना हो गया दो रुपए यह इस point से कहां पहुँच गया इस point पर तो उसकी demand 100 से गट कर कहां पहुँच गई 80 पर यह 80 हो गया understood तो क्या हुआ यह हमें 2 point मिले इस से जब हम इसको ऐसे attach करेंगे understood और जब हम इन points को attach करेंगे तो हमें कौसे कर मिल जाएगी demand कर मिल जाएगी सीधी सी बात है इस schedule को इस tabular data को जो data stable में दे रखा है इसको जब हम graphically represent करते है और इन points को जोड़कर जब हमें curve पराप्त होती है वो कहलाती है demand curve understood अब इस demand curve का जो यह negatively slope भी क्यों होती है यह भी एक बहुत अच्छा कोशन है why demand curve is negatively sloped और downward sloping यह ऐसे क्यों है यह ऐसे इसलिए है अगर हमें demand बढ़ानी है तो हमें हमारे price कम होगे तभी demand बढ़ेगी understood means y axis पे जो चीज दे रखी है और जो चीज x axis पे दे रखी है जब भी इन दोनों x पे दिये हुए चीजों का जो relation है वो negative होगा तो यह जो यहाँ पे जो भी कवर बनेगी वो कैसी बनेगी वो downward sloping बनेगी वो negatively sloping बनेगी यह पे आपने क्या लिक रखा है price यहाँ पे लिक रखा है quantity demanded price बढ़ते है P1 से का पहुँचते है for example P से का पहुचते है P1 पे P उपर दे रखा है P से का पहुच गया price P1 पे और demand Q से Q1 पर जब P price था for example 10 रुपे की चीज ती कोई 10 रुपे में हम उसकी 1 unit खरीद दे थे जब उसके दाम घटके कितना हो गया आठ रुपे तो हमने इसकी डिमांड खरीदनी स्टार्ट कर दी कितनी दो यूनिट हमने इसकी दो यूनिट खरीदनी स्टार्ट कर दी जब दस रुपे दाम थे तो हम खरीद दे थे एक यूनिट यह बन गया जब दाम आठ रुपे हो ग रखी है X axis पर जो चीज दे रखी है इन दोनों के ू को सलीशन है in वर सलीशन है प्राइस बढ़ेंगे तो quantity demanded कम होगी प्राइस घटेंगे तो quantity demanded बढ़ेंगी धाइस यह क्या हो गया नेगेटिवली स्लोप्ट हो गया, डाउनवार स्लोपिंग हो गया सो स्टूरेंट्स आज के लिए सिर्फ इतना ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यूँए